जय श्री राम। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको केवल आपका YouTube चैनल बूस्ट करना नहीं बताऊंगा, बल्कि आप अपने जीवन में आगे कैसे बढ़ सकते हैं वो भी बताऊंगा। इस वीडियो में बहुत गहरी बात करने वाला हूं, ऐसी बात YouTube पे कोई नहीं कर रहा है। आपने अगर इस वीडियो पे क्लिक किए हैं तो आपको इस वीडियो को अपने दोनों कानों में Earphones लगा के अच्छे से सुनना है। आपका यूट्यूब चैनल तो बूस्ट होगा ही होगा, संग संग आप अपनी लाइफ में भी कैसे जी सकते हैं वो भी बात मैं आपको बताता हूँ। देखिए दोस्त, आपने ये कहा, मतलब ये, ये दोहा तो सुना ही होगा कि करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर करत निशान, सिल पर परत निशान। इसका मतलब क्या है? मतलब एक लगातार प्रयास से असाध्य लगने वाला कार्य भी सिद्ध हो जाता है। आप असफलता की माथे पे, असफलता के माथे पे कील ठोककर सफलता प्राप्त कर सकते हैं। खैर, इस दोहे का अर्थ ये है कि लगातार, जैसे आप कुएं से पानी निकालते हैं तो लगातार रस्सी घिस घिस के पत्थर के शिला को भी, एक कोमल रस्सी पत्थर के शिला पे भी निशान बना देती है। तो लगातार प्रयास से आप भी सफल हो सकते हैं। आपने जैसे एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, आपने सुना होगा स्नैपडील का नाम। अभी से कुछ दिन पहले, कुछ कुछ सालों पहले स्नैपडील बहुत ज़्यादा चलता था, लेकिन आजकल अमेज़ॉन चलने लगा है। आज से कुछ साल पहले ज़्यादा आप सुनते थे रेडिफ मेल, याहू, अभी भी हालांकि चलते हैं, लेकिन आजकल सबसे ज़्यादा चल रहा है जीमेल। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये लोग ओल्ड ब्रांड्स होने के बाद भी आगे नहीं बढ़ पाए, क्योंकि शायद इन्होंने अपने आप पे काम नहीं किया, कुछ ना कुछ इन्होंने कमी की जिसके कारण दूसरे ब्रांड्स आ गए। आज तो मतलब अमेज़ॉन का नाम इतना ज़्यादा है कि आपको क्या बताऊं। आप देखिए, लोगों के सामने आपको आना पड़ेगा। स्नैपडील बन के थोड़ा सा मेरे को लगता है डूब भी गया, क्योंकि आजकल कोई बहुत कम लोग सामान लेते हैं। लेकिन आज तक स्नैपडील के सीईओ को मैं तो नहीं जानता हूं, आपका नहीं पता, लेकिन अमेज़ॉन के सीईओ को देखिए हम सब जानते हैं, है ना। तो आपको लोगों के सामने आना पड़ेगा, आपको काम करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप रुक गए ना तो फिर यही स्थिति होगी कि आपको लोग भूल जाएंगे। आपको लगातार रोज काम करना पड़ेगा। यूट्यूब चैनल पे भी यही स्थिति है। आपका चैनल बूस्ट कैसे होगा, कोई शॉर्टकट नहीं है। आप लोग कई बार मुझको कमेंट्स करते हैं कि सर चैनल कैसे बूस्ट होगा, कुछ प्रैक्टिकल तरीका बताइए। तो मैं आपको सच बताऊं, प्रैक्टिकल तरीका कुछ भी नहीं है कि आपका यूट्यूब चैनल ग्रो होगा। प्रैक्टिकल तरीका एक यही है कि आप हर रोज़ आएँ यूट्यूब चैनल पे, अपने वीडियोस अपलोड करें। इसके अलावा कोई भी शॉर्टकट नहीं है। जितना ज़्यादा आप वीडियो डालोगे उतना ज़्यादा लोगों के सामने आपकी वीडियोस के इंप्रेशंस जाएंगे। जितना ज़्यादा इंप्रेशंस जाएंगे, इंप्रेशंस मतलब जैसे हम लोग यूट्यूब फीड स्क्रॉल करते हैं, जैसे ये हमारा यूट्यूब फीड ओपन हुआ, हम लोग ऐसे जितनी भी वीडियोज़ ये सामने आ रही हैं, ये ऐसे स्क्रॉल कर रहे हैं, इसको बोलते हैं इंप्रेशंस या फिर इसको बोलते हैं ब्राउज फीचर। तो जब आपकी वीडियो ब्राउज फीचर में जाएगी, हम लोग यहीं पर देख के फट से क्लिक करते हैं, तो इंप्रेशन जितने ज़्यादा आपको आएंगे उतने ज़्यादा आपकी वीडियोस पे व्यूज़ आएंगे। और ये भी एक सच है कि हम लोग बहुत कम सर्च करते हैं, है ना, जितने भी ऐसे वीडियो हमारे सामने आती है उसी पर हम क्लिक करते हैं। तो जब आपकी वीडियो इस ब्राउज फीचर में जाने लगेगी, आपको इंप्रेशन आने लगेंगे, तब आपकी वीडियोस पे व्यूज़ आएंगे, तब आपका चैनल बूस्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ करने के लिए इंप्रेशन कैसे बढ़ा सकते हैं आप, लोगों के सामने आपकी वीडियो कैसे आ सकती है? तो बेटर ट्रुथ है, जब तक यूट्यूब खुद, सच बता रहा हूं आपको, यूट्यूब खुद आपकी वीडियोस को ब्राउज फीचर में नहीं भेजेगा तब तक आप मतलब व्यूज़ ला ही नहीं सकते और कुछ नहीं कर सकते। और इंप्रेशंस कैसे जाएंगे ज़्यादा, ब्राउज फीचर में कैसे आएगी आपकी वीडियो, इसके लिए सिर्फ आप एक चीज़ कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस अपलोड कर सकते हैं। जितनी ज़्यादा वीडियो आप अपलोड करोगे उतना ज़्यादा आपके चैनल के लिए, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। देखो क्या होता है, आज आपके चैनल पे 100 सब्सक्राइबर्स हैं, ठीक है, आपने आज कोई वीडियो अपलोड करी तो 100 लोगों के पास नोटिफिकेशन गया, 100 लोगों के पास हालांकि नहीं जाता है, उससे कमी, कुछ कमी बंदों के पास जाता है, और तो 100, मैं मान के चलता हूँ, चलिए 100 के पास गया, 100 के पास इंप्रेशंस गए आज की डेट में, और कुछ नए लोगों के पास जाता है। उसके बाद आप 2 दिन बाद अगर वीडियो डालोगे तो 2 दिन बाद 100 लोगों के पास जाएगा, प्लस कुछ नए लोगों के पास जाएगा। उसके बाद 4 दिन बाद वीडियो डालोगे तो 4 दिन बाद 100 लोगों के पास प्लस कुछ नए लोगों के पास। लेकिन आप सोचो अगर फर्स्ट डे से लेके लगातार आपने वीडियो डालते रहे, है ना, पहले दिन डाले 100 लोगों के पास प्लस कुछ नए, दूसरे दिन फिर 100 के पास जाएगा फिर प्लस कुछ नए, फिर तीसरे दिन 100 के पास फिर प्लस कुछ नए। लेकिन यहीं अगर आप गैप में करते हैं तो गैप में आपके इंप्रेशंस जाएंगे, गैप में लोग नए लोगों के पास जाएगा। तो जितना ज़्यादा आप काम करोगे यहाँ पे उतना ज़्यादा आपका वीडियो लोगों के सामने जाएगा, और जितना ज़्यादा लोगों के सामने आपकी वीडियो जाएगी उतने ज़्यादा आपकी वीडियो से इंप्रेशंस और व्यूज़ आएगी। सिंपल सी बात है। तो काम कीजिए, अच्छे से काम कीजिए। लोग आपको भटका रहे हैं, प्लीज़ प्लीज़ मत भटकिए यूट्यूब पे यार। आप मुझको भी कई बार कमेंट में बोल देते हैं कि कुछ ऐसा तरीका बताइए जिससे हम ग्रो कर सके, चैनल बूस्ट हो सके। कुछ भी नहीं है यार, कुछ भी तरीका नहीं है। भले आपको बता रहे हैं क्रिएटर्स कि आप ऐसे टैग्स लगा लें, ऐसे डिस्क्रिप्शन लिख लें, लेकिन बिलीव कीजिए आप मुझ पर, मेरे 4 चैनल मोनेटाइज हैं और मेरे को 2017 से आज तक पूरा एक्सपीरियंस है यूट्यूब पे। कुछ भी नहीं होता है, आपको सिर्फ आंख बंद करके लगातार काम करते जाना है। ज़्यादा बुद्धि मत लगाइए, यूट्यूब पे बुद्धि लगाने जैसा कुछ है ही नहीं। ज़्यादा बुद्धि लगाओगे आप तो बुद्धि ही लगाते रह जाओगे। कई बार बोलते हैं ना कि जब हम लोग प्यार करते हैं तो हमको दिल की सुननी चाहिए, दिल की सुनते हैं उसीलिए हम थोड़ा सा मजबूर हो जाते हैं, कुछ समझ में नहीं आता है हमको, क्योंकि बस जब दिल की आप सुनोगे ना तो मतलब बहुत बहुत मुश्किल हो जाता है फिर आगे बढ़ना, क्योंकि प्यार में हम दिल ही की सुनते हैं। यूट्यूब पे भी, यूट्यूब पे आने के बाद हम दिल की नहीं सुनते हैं, यहाँ पे आके हम दिमाग लगाने लगते हैं कि नहीं यार ऐसे करोगे वैसे करोगे। तो यूट्यूब पे अगर आपने ज़्यादा दिमाग लगाया तो गड़बड़ हुआ। ऐसे ही प्यार में हम लोग ज़्यादा दिल लगाए तो गड़बड़ हुआ, क्योंकि प्यार एक ऐसी चीज़ है जो मजबूर कर देती है हमको, और किसी को जो कोई कुछ भी बोलता है चल हट, ऐसे ही लगता है, घर पे कोई कुछ भी बोला चल हट, किसी की नहीं सुनते हैं, सिर्फ हमको वही पर्सन अच्छा लगता है, वो जो बोलेगा वही अच्छा लगेगा। सेम यही चीज़ है यूट्यूब पे, यहाँ पे आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। अगर कोई कुछ आपको, जैसे मैं बोल रहा हूँ, बोले आप मेरे को बोलोगे चल हट, कुछ भी बता रहा है, कुछ भी नहीं बता रहा हूँ यार, सही बता रहा हूँ। और आपको ये बात अभी लग सकती है, लेकिन कुछ सालों बाद आपको समझ में आएगा, फिर आप आके इसी वीडियो के नीचे कमेंट करोगे कि रोहित भाई तुम सही बोलते थे यार। ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ काम कीजिए, कुछ भी आंख बंद करके सीधा काम करने की ज़रूरत है, बिल्कुल सीधा चलना है। जैसे एक डोंकी चलता है ना, सीधा, ना इधर ना उधर, कुछ नहीं देखता, कुछ दिमाग नहीं लगाता है। आपको भी यहाँ पे कुछ दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल बात है ये। यूट्यूब चैनल ऐसे ही बूस्ट होता है दोस्त। भले आपको बताया जाता है कि वॉच टाइम मिले कि ये चाहिए वो चाहिए, उसमें आपका हाथ जोर, आपने वीडियो बनाना था आपने वीडियो बना दी, वॉच टाइम मिलना ना मिलना आपके हाथ में तो नहीं है। ऑडियंस कम ही देखती है, चाहे बड़े क्रिएटर्स भी जो वीडियो बनाते हैं ऑडियंस किसी की वीडियो पूरी नहीं देखती, बहुत रेयर होता है कि पूरी वीडियो देखी जाए। 50% से कम ऑडियंस रिटेंशन मैक्सिमम लोगों को आता है, मैक्सिमम लोगों को आता है। लेकिन इसके लिए अगर आप परेशान रहोगे कि यार रिटेंशन टाइम अच्छा आना चाहिए, या फिर लोग आपको बताते हैं कि ऐसे ऐसे रिटेंशन टाइम लाओ नहीं तो आपकी वीडियो वायरल नहीं होगी, तो यार इतनी सारी बात अगर दिमाग में रख के काम करोगे तो कैसे काम कर पाओगे यार, नहीं कर पाओगे। सिंपल है, रोज़ चुपचाप उठो। आज जब वीडियो शूट हो रही है आपको टाइम बताऊं, तीन बज के बारह मिनट हो रहा है, ढाई बजे के आसपास मैं उठा हूं और नहा धो के बढ़िया आया हूं वीडियो शूट करने। देखिए आप, तीन बज के ग्यारह मिनट हो रहा है और <laughs> भूख लग रही है मेरे को इतनी सवेरे सवेरे। तो ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं, बस सीधा सीधा सिंपल से काम कीजिए ना, ज़्यादा बुद्धि मत लगाइए। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कीजिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। श्री सीताराम। और हाँ, डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस लिंक पे क्लिक करके ज़रूर ज़रूर वो सारी वीडियोस देखिए, क्योंकि सब वीडियो की रेटिंग्स 5 स्टार रेटिंग्स है। यूट्यूब कैसे वर्क करता है, आपको और अच्छे तरीके से कैसे यूट्यूब पे वर्क करना चाहिए कि आप ग्रो कर पाएँ। सारे वीडियोस मैंने आपके लिए बनाए हैं और यूट्यूब पे ऐसी बात कोई नहीं कर रहा है, इस कैटेगरी में तो कोई नहीं कर रहा है, आप इतना तो समझ ही चुके होंगे। तो आपको एक सफल यूट्यूबर बनना है तो मेक श्योर कि आप वो पूरी वीडियोज़ देखें, क्योंकि आपकी यूट्यूब जर्नी के लिए वो सारी वीडियोज़ बहुत हेल्पफुल होने वाली हैं। आपके रिव्यूज़ बहुत अच्छे लग रहे हैं मुझको। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। लाइक कीजिए और काम कीजिए। मैं ईश्वर से दुआ करता हूं कि आपका चैनल भी बुलंदियों को छुए यार। इतनी सुबह सुबह भी वीडियो बनाता हूं, अब कुत्ते भौंकते हैं, एक कुत्ता भौंकता है तो दूसरा ही भौंक, भले उसको पता हो चाहे ना हो कि वो क्यों क्यों भौंक रहा है। मैं देखता हूँ कई बार जब शाम को टहलने जाता हूँ, एक कुत्ता यहाँ भौंक रहा है तो दूसरा कुत्ता वो गली से भौंकने लगा। जब ये शांत तो वो भी शांत। अब उसको समझ में पता नहीं इन लोग कुछ बोलते होंगे क्या कि हाँ इसलिए भौंक रहा हूँ, तो वो भी भौंकने लगते हैं कुछ <laughs> इतनी सुबह सुबह भी आपको शायद आवाज़ नहीं आ रही होगी, क्योंकि कई बार दूर से वो भौंकते हैं ना तो आवाज़ नहीं आती, कभी कभी बहुत तेज़ भौंकने लगते हैं। भौंका एक दो बार। कभी कभी इतनी गुस्सा आती ना जब रिकॉर्डिंग करो कुत्ते भौंकते, लगता ना कि एक चप्पल मुंह में मार मार दो खींच के। हालांकि नहीं यार, हिंसा नहीं करना चाहिए, जानवरों को नहीं मारना चाहिए, लेकिन क्या करोगे यार, रिकॉर्डिंग करो दिमाग ख़राब होता है, इतनी सुबह सुबह उठ के रिकॉर्डिंग करो, उसमें आ, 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 एक को देख के सब भौंक रहे हैं। वैलिड चीज़ होना चाहिए ना यार, वैलिड के लिए भौंको। इतनी रात को क्या भौंकोगे यार तुम, तीन बजे तुमको क्या ज़रूरत पड़ रही भौंकने की। ठीक ही है अब जो है, अब क्या बोले यार।